ये हुई नब बात अरे तुम लग वही हो ना जो बिन बुलाए दूसरों के शादी में घुच जाते हो अरे आपने पेचान लिया आज के दिन भगवान भी इन से सो कदम दूर रहते हैं ये तेरे बोड़ी से मेकप उत्रेगा ना तो तेरा खुद का पती तुझे पेचान नहीं पाएगा बात करती अरे मेरी बेहन को ये क्या हो गया लगता है माता चड़ गई है जी नहीं ऐसा कुछ नहीं है हमारी बेहन के बेस्ट प्रेंट की आज मेहन्दी है इसलिए क्या आंटी क्या आंटी की बच्ची सब पागलों की तरह जूम रहे हैं अभी भी टाइम में मना कर दे लड़के वालों को कैसे जी होंगी रे में तेरे बिना मर जाओंगी रे अबे ज़ादा ओबरेक्टिंग हो रहा है बंग ले अरे रोल अरे थोड़ा हमारी दोस जा रही है अरे तू तो रोले अरे अरे पत्थर दिल तुझे कोई फरक नहीं पढ़ रहा है हम यां रो रो के मर रहे हैं तुझे बस अपने हाठों में मेहन्दी लगानी है एक पराई इंसान के लिए तो अपने बच्पन के दोस्तों को छोड़ के जा रिये रुक्चिया बेटा तेरे टाइम आएगा तो बताती हल्दी की रसम के लिए दुलन रेटी होके बैठ जाती है पर ये क्या बिचारी दुलन सजधज के बेठी है पर दुलन की तरफ तो कोई ध्यानी नहीं दे रहे अरे इसके वो नोटंग की दोस्त कहांगे जो फूट-फूट के रो रहे थे आम इधर है भाई देखो सिंपल सा रूल है पहले पेट भरके खाना फिर हल्दी में नाच गाना खाना ठीक है पर रसगुले बने होते तो मजा जाता हाओ केंजी डू लग दिस यार हल्दी रेडी है दुलन की दोस्त कहां है लो में आ गई इस बिच कैमरे वाले भाईया बोलते हैं अब एक एक करके हल्दी लगाना दुलन को एक साथ नहीं अरे एक एक करके लगाओ यार सुनाई नहीं दे रहा क्या किसी को पहरे होगे क्या सब अरे नहीं यार ऐसे मजा नहीं आएगा तुछ तुफानी करना पड़ेगा ये हुई नब बात अरे बच्ची पागले ये लोग कुचल देंगे तिरे को चलियां से पेट भरके खा ले बहू ये में तीसरी बारे मम्मी जी अरे बबलो की मम्मी खाना कैसा था अरे अभी तक सुरूई नहीं क्या है अमने ये पान कैसे दिये भाईया बना के दूँगा मैम अरे वो इंग्रेज के ओला पान को ऐसे नहीं खाते है अरे तुम लोग वही हो ना जो बिन बुलाए दूसरों के शादी में गुझ जाते हो अरे आपने पेचान लिया जब पेचान लिया तो चलो एक फोटो ले ले लेते हैं फिर अचानक कुछ लोग दुल्ले को ले के आते हैं और मंडप में पटक देते हैं ये नारियल पकड़ इसका क्या करूँ फोड़ दे मेरे सर पे ओके एक्स्कूज में भी आप वही हो ना सिदी दास के वीडियो में बिना बुलाए दूसरों के शादी में गुझने वाले अरे नहीं मेडम वो मेरा हमसकल है अरे पिचे में जागिर जाएगा